Hey friends, welcome back to my channel with another video. So this is Sumit kothiyal. So friends, आज जिस जॉब वैकेंसी की मैं बात करने जा रहा हूँ वो निकली है अबू धाबी में। और गाइस अगर बात करूँ वैकेंसी की तो ये है होटल इंडस्ट्री से रिलेटेड। जी हाँ गाइस, अगर आप इंटरेस्टेड हैं होटल इंडस्ट्री से रिलेटेड तो वैकेंसी आपके लिए ही है। बट गाइस सबसे अच्छी बात है कि इस होटल में बहुत सारे डिपार्टमेंट्स की वैकेंसी निकली है, जैसे कि front office, housekeeping, kitchen, F&b service. तो गाइस अगर आप किसी भी डिपार्टमेंट से रिलेटेड जॉब ढूंढ रहे हैं तो आप डायरेक्टली इस कंपनी में अप्लाई कर सकते हैं। और गाइस अगर बात करूं मैं होटल की तो ये 5 स्टार होटल है जो कि अबू धाबी में है। और होटल के नाम की बात करूं तो यह दुसित थानी होटल जो कि अबू धाबी सिटी में है। सो गाइस अगर आप अभी यूएई में हैं और जॉब ढूंढ रहे हैं तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपके लिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं। और हाँ गाइस एक बात और, जरूरी नहीं कि अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप फ्रेशर भी हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारी वैकेंसीज ऐसी भी हैं जिसमें आप एज अ फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं। बट हाँ गाइस आपके पास एटलीस्ट डिग्री या फिर डिप्लोमा होना चाहिए। और हाँ गाइस अगर मैं बात करूँ अप्लाई कैसे करना है तो आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा। सो गाइस अगर आप इंटरेस्टेड हैं होटल इंडस्ट्री से रिलेटेड किसी भी जॉब के लिए और अगर आप अभी ढूंढ रहे हैं, फिर चाहे वो Kitchen से रिलेटेड हो, चाहे वो सर्विस से रिलेटेड हो, चाहे वो Housekeeping से, चाहे वो फ्रंट ऑफिस से, तो गाइस डेफिनेटली आपको यहाँ पे अप्लाई करना चाहिए। सो फ्रेंड्स अभी मैं आपको आगे बताऊंगा कि आपको इस जॉब के लिए कैसे अप्लाई करना है। स्टेप बाय स्टेप आपको मैं पूरा प्रोसेस बताऊंगा, तो वीडियो को प्लीज़ स्किप ना करें और ध्यान से देखें। एंड गाइस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा जहां से कि आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। सो चलिए गाइस बिना देरी किए हुए मैं आपको स्क्रीन पर ले चलता हूँ। सो गाइस आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं अबू धाबी हॉस्पिटैलिटी jobs जो कि दुसित थानी है। यहाँ पे 6 वैकेंसीज आ रखी हैं, जिसमें सबसे पहले नंबर में है कॉमीज फर्स्ट हॉट Kitchen के लिए। तो गाइस अगर आप Kitchen डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं या फिर आपका इंटरेस्ट है Kitchen डिपार्टमेंट में काम करना, तो कॉमी फर्स्ट के लिए यहाँ पर हॉट Kitchen में वैकेंसी है। जी हाँ गाइस, लेकिन आपको आई थिंक इसमें पहले एक्सपीरियंस चाहिए होगा एटलीस्ट 1.5 ईयर का, एज अ कॉमी थर्ड या फिर कॉमी सेकंड का। तो चलिए इसको ओपन करते हैं, देखते हैं हमें इसमें क्या क्या स्पेसिफिकेशन की रिक्वायर्ड है। तो जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है commis first hot kitchen, salary इसमें अनस्पेसिफाइड है। और ये देख सकते हैं आप दुसित थानी अबू धाबी जो है 5 स्टार मैंने आपको बताया होटल है। गाइस इसका मैं लिंक आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, तो आप वहां पे जाके सारी रिक्वायरमेंट्स पढ़ सकते हैं। मे बी आपके लिए ईजी होगा अगर आप खुद पढ़ें तो आपको अच्छे समझ में आएगा। और अगर हम बात करें आगे इसमें क्या लिखा है, performs basic task of food preparation. जो नॉर्मल अगर आप खाना बना रहे हैं तो आपको उसके बेसिक टास्क की नॉलेज होनी चाहिए। Prepares appetizers plus meat and vegetables for entree and veg as well as help with the proper presentation of the food. Observes and taste food are being cooked. ये सब असिस्ट आपको करना है, आपको रिपोर्ट करनी है अपने शेफ दी पार्टी को या फिर डेमी शेफ दी पार्टी जो भी आपके सीनियर होंगे। And after that control temperatures of cooking, जो कि एक बेसिक नॉलेज होनी चाहिए फूड की, वो सब आपको होनी चाहिए। Assist senior chef in opening and closing the food outlets including food, to be punctual for work. Okay, तो ये सब है गाइस। और लास्ट में आपको अप्लाई कैसे करना है, आपको सिंपली यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक करना है।
डायरेक्टली आप इस पेज पे पहुँच जाएंगे। यहाँ पे आपको अपना सीवी अपलोड करना है प्रॉपर फॉर्मेट वाला। उसके बाद आपको अपना कवर लेटर इसमें अगर आपके पास है, यहाँ पे ऑप्शन लिखा हुआ है तो अगर है तो अपलोड करें, अगर नहीं है तो, तो भी चलेगा, बट है तो प्लस पॉइंट है। उसके बाद name, country of residence, nationality, ये सब नॉर्मल जो आपकी बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो आपको यहाँ पे करना है। उसके बाद लास्ट में आपको प्रोफाइल प्रेफरेंस में आपको सबको टिक करके ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे इनेबल हो जाएगा। सेंड एप्लीकेशन में क्लिक करके आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी। तो guys now back to the another vacancy. So friends यहाँ पे जो अगली वैकेंसी है वो है सू शेफ की ऑल डे डाइनिंग। तो बता दूं मैं आपको, जो सू शेफ होता है ये एक Kitchen का इंचार्ज होता है। यहाँ पे अप्लाई करने का तरीका गाइस बिल्कुल सेम है और यहाँ पे आप जो रिक्वायरमेंट्स है आपको एक इस जॉब को अप्लाई करने के लिए वो सब यहाँ पे लिखी हुई है। तो गाइस इन सबको आप खुद ही पढ़ें तो ज़्यादा बेहतर होगा, लेकिन मेन पॉइंट्स हम पढ़ सकते हैं। इसमें जैसे लिखा हुआ prepare ensures consistency, excellent quality and standard of food, ये सब। Make sure that the produce that the produce or restaurant और commercial kitchen is using is out of quality and that staff train. तो गाइस बेसिकली जो सू शेफ होता है लेवल, इसमें आपको खाना कम बनाना होता है। इसमें बेसिकली आपको ऑफिस वर्क ज़्यादा होता है, आपको अपने स्टाफ को कैसे ट्रेंड करना है वो काम ज़्यादा होता है। सो बेसिकली आप एक मैनेजमेंट लेवल पे काम करते हो। अगर गाइस आप इस टाइम Kitchen डिपार्टमेंट में काम कर रहे होंगे तो आपको अच्छे से पता होगा सू शेफ लेवल का क्या काम होता है। सो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे sous chef also assist to the ensure kitchen safety and hygiene standards, सब देखना पड़ता है। Supervise monitor the quality of all food in the kitchen under supervision. Executive sous chef के अंडर काम करते हैं ये। Relaying orders to the line cooks, okay, जो लाइन कुक्स मतलब जो कॉमीज होते हैं उनको रिलेइंग करना, उनको ऑर्डर्स देना, ये सब, ठीक है। उसके बाद ongoing verbal and written communication with kitchens, coordination करना प्रॉपर स्टाफ के साथ। Ensures all cooks have all necessary ingredients, मतलब ऑर्डरिंग करना कि सामान पूरा होटल में अपनी Kitchen में सॉरी है कि नहीं है। Ensures all food is consistently prepared and presented according to the standard को फॉलो करना, एस ओ पीज को फॉलो करना, टेकन टेक्स ऑन एडमिनिस्ट्रेटिव और जो भी उनके थ्रू एग्जीक्यूटिव शेफ जो कि हेड ऑफ एच ओ डी होता है Kitchen डिपार्टमेंट का, एग्जीक्यूटिव शेफ जो असिस्टेंट एच ओ डी होता है, आ, उनके साथ टास्क जो भी है आई मीन कोऑर्डिनेट करना उनके साथ। Eight control food cost by following proper storage, food cost को कंट्रोल करना। तो ये सब रिक्वायरमेंट्स है गाइस। अप्लाई करने का तरीका इसमें बिल्कुल सेम है जैसे मैंने आपको लास्ट वैकेंसी में बताया। यहाँ पर हमारे पास जो अगली वैकेंसी है वो है रूम अटेंडेंट की। सो गाइस इस वैकेंसी के लिए आपको कुछ ज़्यादा एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। अगर आप फ्रेशर हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। बस आपका कम्युनिकेशन लेवल अच्छा होना चाहिए, क्योंकि आप इंटरनेशनल जॉब इंटरनेशनल जॉब करोगे, इंटरनेशनल होटल में जॉब करोगे तो ऑफकोर्स आपकी इंग्लिश जो आपकी कमांड है जो अच्छी होनी चाहिए। आप एटलीस्ट जो फॉरेनर गेस्ट के साथ बात कर सकें, इतना तो आपको इंग्लिश आनी चाहिए। ओके, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है गेस्ट रूम में, enters and prepare room for cleaning, check mini bar. Mini bar एक लाइक स्मॉल फ्रिज होता है, जो Housekeeping में काम करें उनको पता होगा, छोटा सा फ्रिज होता है, उसमें आपकी कुछ बेसिक आइटम्स होती हैं लाइक चॉकलेट्स होगी, कुछ ड्रिंक्स होती हैं। Okay, so makes the bed, sanitize room and furniture, Checks all equipment, reports broken equipment to housekeeping, coordinate supervisor, cleans the bathroom, mop the floors. So basically आपको कैसे रूम को क्लीन करना है वो आपको आना चाहिए। Administrative responsibilities, perform duties और task at the best of his or her ability, reports any unusual incidents, guest complaints, lost and found breakage, losses to the supervisor, blah blah blah, ये सब। तो ये सब चीज़ों को आप एक बार फिर भी अच्छे से पढ़ लें। उसके बाद अप्लाई करने का तरीका अगेन यहाँ पे भी सेम है। चलिए बढ़ते हैं अगली वैकेंसी की तरफ। सो यहाँ पर हमारी जो फोर्थ नंबर की वैकेंसी आती है वो है फ्रंट डेस्क एजेंट। तो फ्रंट डेस्क एजेंट के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए रिक्वायरमेंट्स जो हैं वो हैं assist in maximising room sales and revenue, कैसे आप रूम रेवेन्यू को इंक्रीज करोगे, प्रिपेयर गेस्ट नेम लिस्ट, जो गेस्ट होटल में चेक इन कर रहे हैं, चेकआउट कर रहे हैं, उनकी नेम लिस्ट तैयार करना, prepare for guest arrivals and departures, greets उनको प्रॉपर ग्रीट करना, address guest by name upon their check in and check out, assist guest while they are registering, assist guest uh, with transportation arrangements, luggage, payment, etc., escorts guest to their rooms. I mean जो फ्रंट ऑफिस का सारा काम होता है, inform guest service, show the rooms features, assist the follow-ups, guest follow-ups लेना, रिक्वेस्ट और इंक्वायरीज का, recommends F&b outlets and entertainments in the hotel to guest. अगर किसी F&b uh, किसी गेस्ट का स्पेशल रिक्वायरमेंट है तो F&b outlets में उनको रिकमेंड करना कि हमारे पास कौन से कौन से आउटलेट हैं और उनकी कोई स्पेशल रिक्वेस्ट है तो उनके uh, अपने पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में उनको सेंड करना। Brief next shift personnel to hand over, ये सब काम करना, hand over proper hand over करना, provide information, operate the business centre, ensure a prompt delivery of meals. तो इन सबको अच्छे से पढ़ लें। अप्लाई करने का तरीका यहाँ पे अगेन सेम है। बढ़ते हैं अगली वैकेंसी की तरफ। सो फ्रेंड्स अगली वैकेंसी यहाँ पे शेफ दी पार्टी सुशी के लिए। तो गाइस अगेन ये जो सो गाइस अगेन ये जो सो गाइस अगेन ये जो वैकेंसी है ये शेफ दी पार्टी की, लेकिन इसमें सुशी स्पेशलिस्ट शेफ चाहिए। अब गाइस आपको बता दूं शेफ दी पार्टी क्या होता है। शेफ दी पार्टी एक आप कह सकते हैं डिपार्टमेंट का सुपरवाइजर होता है जो कि सारे कॉमीज को और अपने डीसीडीपी को हैंडल करता है। तो इसके लिए आपको क्या रिक्वायरमेंट्स चाहिए, responsible for the preparation of all kind sushi, जैसे मैंने आपको बताया कि खाना बनाता है, आई मीन ये प्रिपरेशन करता है, लेकिन ये जो वैकेंसी है स्पेशली सिर्फ सुशी के लिए है। तो सुशी अगर आपको आती है तो आप डेफिनेटली इसके लिए जा सकते हैं। Monitors to ensure food quality, presentation and safety standards are being adhered to, responsible for proper storage, labelling, ये सब है, इंश्योर्स एंड मेंटेन्स द अगर सारा अगर पढ़ लें अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, उसके बाद अप्लाई लास्ट में सिंपली इसमें इसको अप्लाई कर दें। सो फ्रेंड्स बढ़ते हैं लास्ट वैकेंसी की तरफ, तो है बार टेंडर की। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं F&b डिपार्टमेंट में, आपको इंटरेस्ट है ड्रिंक्स बनाने का, तो गाइस ये वैकेंसी बिल्कुल आपके लिए। तो बार टेंडर के लिए हमें क्या रिक्वायरमेंट्स चाहिए, provides alcoholic and non alcoholic beverages service to the guest according to the prescribed service rules and standard with the emphasis on accuracy and speed. ठीक है, उसके बाद prepare and mixes of all time, वही कॉकटेल मॉकटेल्स कैसा कैसा बनाना है उसकी आपको नॉलेज चाहिए। Organise all the stocks in the bar, जो भी ड्रिंक्स हैं उनको मेंटेन करना, मैंने maintains and ensure the cleanness, proper clean रखना अपना एरिया, चिलर, फ्रिजेस, Bar floor, storage areas और इक्विपमेंट जो भी प्रॉपर क्लीन और मेंटेन होना चाहिए। Prepares daily bar inventory and sales report, ठीक है। ओके बाद inter transfer report, daily breakage जो भी है, तोड़ फोड़ हो रहा है, रोज स्पॉइलेज हो रही है, जो भी हो रहा है, उन सब का एक इन्वेंट्री आप करनी चाहिए। कर prepare beverage supplies, maintain bar stock, maintain, फिर से बोल रहा हूँ, इन सब चीज़ों को अच्छे से पढ़ लें अप्लाई करने से पहले। Handles cashiering task with assigning in other outlets, validates guest orders, turn over the sales and report for the day to the head cashier, maintain clean and sufficient operating, handle the order, ठीक है। और लास्ट में अप्लाई करने का तरीका अगेन सेम है। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको सारी वैकेंसीज अच्छे में समझ आ गई होंगी। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इनमें से किसी भी डिपार्टमेंट के लिए तो डेफिनेटली आप अप्लाई कर सकते हैं। बट गाइस ध्यान रहे आपको apply online ही करना है, पर ध्यान रहे गाइस जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी अप्लाई करें। और अप्लाई करते टाइम अपनी जो डिटेल्स हैं, जो कि आपका सीवी है, आपका कवर लेटर, कवर लेटर इसमें ऑप्शनल है आई थिंक, तो अपना कवर लेटर है अगर वो भी है तो उसको भी अपलोड करें और सीवी अपना प्रॉपर अच्छे फॉर्मेट से बनाएं। हम मेक श्योर कि अपनी जो डिटेल्स उसमें फिल कर रहे हैं वो सही हो। और कंपनी को मेल करते टाइम सब्जेक्ट में जरूर मेंशन करें कि आप किस डिपार्टमेंट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप अप्लाई कर रहे हैं कॉमी फर्स्ट के लिए, हॉट Kitchen के लिए, तो आप सब्जेक्ट में जरूर मेंशन करें I want to apply as a commis first in kitchen department. So guys उनके लिए ईजी होता है कि आप किस डिपार्टमेंट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, और जितना उनके लिए ईजी होगा उतनी जल्दी वो आपको हायर करेंगे। तो गाइस मेक श्योर अपनी सारी इन्फॉर्मेशन क्लियर रखें। आई होप आपको सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई होंगी। मिलता हूँ आपको जल्दी एक नई वैकेंसी के साथ नई वीडियो में। और अगर किसी ने मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें। और फ्रेंड्स फिर से बोल देता हूँ, इस जॉब को अप्लाई करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Okay guys, thank you.